नमस्कार, HIND TV में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र में अब शिवसेना और एनसीपी के बीच एक अंदर खाने की टकराहट चल रही है। हालांकि शरद पवार और उद्धव ठाकरे के बीच विवाद नहीं है, दोनों एक प्लेटफॉर्म पे हैं और उद्धव ठाकरे शरद पवार के जाल में इस तरह से फंसे हुए हैं कि वो न शिवसेना के दूसरे नेताओं की बात सुन सकते हैं और न ही अपनी कुर्सी का मोह त्याग सकते हैं। वो बिल्कुल बीच में फंसे हुए हैं, न इधर के हैं और न उधर के ही हैं। लेकिन इस बीच जो एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने शिवसेना के ऊपर दबाव बनाया है, उद्धव ठाकरे को के ऊपर दबाव बनाया हुआ है, इससे शिवसेना के अंदर गुटबाजी बढ़ गई है। शिवसेना में दो गुट बने हुए हैं, जिसमें से एक गुट का मानना है कि शरद पवार की कठपुतली बनकर उद्धव ठाकरे जिस तरह से सरकार चला रहे हैं, उसका चुनाव के ऊपर बहुत ही गलत प्रभाव पड़ने वाला है और शिवसेना को धीरे-धीरे शरद पवार निगलते जा रहे हैं, क्योंकि शिवसेना का जो विचार रहा है उस विचार के साथ ही शरद पवार खिलवाड़ कर रहे हैं। और ये सारा मामला जो अभी का पैदा हुआ है, वो मामला पैदा हुआ है नवाब मलिक के कारण। नवाब मलिक को एनसीपी प्रमुख शरद पवार अपनी प्रतिष्ठा से जोड़कर नहीं देख रहे हैं, बल्कि अपनी चुनावी रणनीति से जोड़कर देख रहे हैं। शरद पवार नवाब मलिक को प्रोटेक्ट करने में लगे हैं और उसके पीछे उनकी चुनावी रणनीति है, क्योंकि नवाब मलिक लगातार एक महीना के करीब हो गया जेल के अंदर हैं और ऐसी स्थिति में मंत्री पद से उनका इस्तीफा हो जाना चाहिए था। हालांकि शरद पवार दूसरे तरह का गेम तो कर रहे हैं, लेकिन नवाब मलिक को मंत्री पद से नहीं हटा रहे, यानी कि कैबिनेट मंत्री का उनका दर्जा खत्म नहीं होगा। शरद पवार ने इस बीच एक बड़ी बैठक की और एनसीपी के भी अंदर जो बैठक हुई उसमें यह फैसला लिया गया कि नवाब मलिक के पास जो पोर्टफोलियो है उस पोर्टफोलियो की जिम्मेदारी उनको नहीं दी जानी चाहिए, यानी कि किसी दूसरे को इसकी जिम्मेदारी दी जानी चाहिए। लेकिन इसके साथ ही स्पष्ट तरीके से शरद पवार ने कह दिया कि नवाब मलिक का मंत्री का जो पोस्ट है वो खत्म नहीं होगा, यानी कि जेल में रहते हुए भी नवाब मलिक मंत्री बने रहेंगे। इसके पीछे कोई ऐसा मामला नहीं है कि जिससे शरद पवार की प्रतिष्ठा धूमिल होती या शरद पवार को कोई परेशानी होती। लेकिन इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो चुनावी रणनीति है, क्योंकि अगर देखा जाए तो शरद पवार पिछली बार जब अनिल देशमुख के ऊपर करप्शन का चार्ज लगा था, वो जब कस्टडी में गए थे तो उस समय भी उनको सुरक्षित रखा था। कुछ समय तक उनका बचाव करते रहे और बार-बार एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई, अपने अंदर जो पार्टी के अंदर कुछ नेताओं को नियुक्त किया और उसके लिए जांच का उनका आदेश दिया गया कि आप जांच करके बताएं कि अनिल देशमुख निर्दोष हैं या उन्हें फंसाया जा रहा है। बाद में उन्होंने दो तीन दिनों तक लगातार उनको बचाने की कोशिश की, लेकिन बाद में पंद्रह दिन के अंदर ही शरद पवार पलट गए और फिर अनिल देशमुख से इस्तीफा ले लिया, क्योंकि अनिल देशमुख किसी अल्पसंख्यक समुदाय से नहीं थे जो एनसीपी का कोर वोट बैंक बना हुआ है महाराष्ट्र में, और नवाब मलिक मुस्लिम हैं। यानी अगर एक पार्टी जो कि महाराष्ट्र की राजनीति में सेकुलरिज्म को विचारधारा बना के आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है, उसका सीधा मुकाबला कांग्रेस के साथ है। महाराष्ट्र में कांग्रेस और एनसीपी दोनों ऐसी पार्टियां हैं जिसको इस वर्ग का वोट मिलता है। लेकिन इस बीच जब अलग-अलग राज्यों में कांग्रेस की स्थिति कमजोर हो रही है, पिछले दिनों पांच राज्यों में कांग्रेस की हार हुई, तो ऐसे में शरद पवार को लग रहा है कि महाराष्ट्र में भी कांग्रेस खत्म होने जा रही है। और ऐसी स्थिति में शरद पवार एक नई स्ट्रेटजी पे चल रहे हैं, यानी कि कांग्रेस का जो वोट है वो भी अपने साथ लाने की कोशिश में लगे हैं और उसके लिए जरूरी है कि वो पूरी तरह से अपने आप को मुस्लिमों के साथ दिखाएं और मुस्लिमों के साथ दिखाने के कारण वो नवाब मलिक को इस्तीफा देने के लिए मजबूर नहीं कर रहे हैं। लेकिन दूसरे स्तर पर देखें, जो शरद पवार लगातार नवाब मलिक को सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं, उसमें एनसीपी को तो फायदा हो रहा है, कांग्रेस को थोड़ा नुकसान हो रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान इस मामले में शिवसेना को हो रहा है, क्योंकि शिवसेना मजबूरी में एनसीपी और कांग्रेस के साथ जुड़ी है। ये तो पूरे महाराष्ट्र में इस बात की जानकारी है कि शिवसेना का मेन एजेंडा हिंदुत्व रहा है और अब भी बार-बार Uddhav Thackeray इस बात को उभारने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने गठबंधन बदल लिया है, एजेंडा नहीं बदला है। वो साबित करने की कोशिश में रहते हैं कि वो अभी भी हिंदुत्व के एजेंडे पे ही चल रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी उनके साथ गठबंधन करके उन्हें सीएम की कुर्सी नहीं देना चाहती थी, इसलिए कुछ समय के लिए उन्होंने अपना एजेंडा बदल लिया और अभी वो कांग्रेस और एनसीपी के साथ हैं। लेकिन इस पूरी अवधारणा के ऊपर अब प्रश्न चिन्ह लग रहा है। इस बीच शरद पवार ने उनके साथ दो बड़े गेम किए। एक तो कश्मीर फाइल्स को लेकर जब पूरे देश में चर्चा हो रही थी और महाराष्ट्र में भी इस फिल्म को टैक्स फ्री करने की मांग की जा रही थी, उस समय भी शरद पवार ने उद्धव ठाकरे को चुप करा दिया। कांग्रेस और शरद पवार दोनों की इसमें भूमिका थी और उद्धव ठाकरे इन दोनों की कठपुतली बनकर द कश्मीर फाइल्स को टैक्स फ्री कराने से मना करते रहे। लेकिन दूसरी बात और हो गई कि नवाब मलिक को लेकर भी उद्धव ठाकरे पूरी तरह से फंसे हुए हैं। नवाब मलिक की स्थिति ऐसी हो गई है कि वो लगातार जेल में हैं लेकिन मंत्री बने हुए हैं और पूरे महाराष्ट्र में इस बात की अवधारणा चल रही है कि नवाब मलिक को सुरक्षित रखने का मतलब मुस्लिमों को खुश करना है और जहां मुस्लिमों को खुश करने की बारी आएगी और उसके बात चलेगी तो शिवसेना को सबसे ज्यादा इसका नुकसान होगा। और शरद पवार एक साथ दो तरह के गेम कर रहे हैं। एक तो मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति में कांग्रेस को मात देने की कोशिश कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ उसी मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति से शिवसेना को बर्बाद कर रहे हैं, शिवसेना का आधार कमजोर कर रहे हैं। यानी एनसीपी के इस डबल गेम में उद्धव ठाकरे पूरी तरह से फंस गए हैं, क्योंकि वो शरद पवार की कठपुतली बनकर सिर्फ सीएम की कुर्सी के लोभ में काम करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। और अब ऐसी स्थिति हो गई है कि बीएमसी का चुनाव होने वाला है और उस बीच मुंबई के जो शिवसेना के नेता हैं बार-बार इस बात पर जोर डाल रहे हैं कि या तो उद्धव ठाकरे कुछ समय के लिए शिवसेना के बारे में सोचते हुए स्ट्रिक्ट डिसीजन लें या फिर एनसीपी और कांग्रेस का साथ छोड़ दें। नहीं तो अगर ऐसे डोलड्रम की स्थिति में उद्धव ठाकरे रहे तो शिवसेना से मुंबई तो जाएगा ही, महाराष्ट्र में भी शिवसेना को अब अपना आधार जो पुराने समय से चल रहा है वही आधार को बचाने की समस्या हो जाएगी और शिवसेना अस्तित्व बचाने के संकट से गुजरेगी, जिस तरीके से आज अस्तित्व की लड़ाई कांग्रेस लड़ रही है। और यही महाराष्ट्र में शिवसेना की सबसे बड़ी परेशानी बनी हुई है। और उद्धव ठाकरे न तो एनसीपी प्रमुख शरद पवार की बात टाल सकते हैं और न ही शिवसेना के अंदर जो प्रेशर ग्रुप बना हुआ है, जो उद्धव ठाकरे के ऊपर बार-बार दबाव डाला जा रहा है, उसको इग्नोर कर सकते हैं। और इसी बात को लेकर उद्धव ठाकरे अभी चिंतन मनन करने में लगे हैं। अगर उनका चिंतन शरद पवार की तरफ जाता है तो शिवसेना में बड़ा विस्फोट होने वाला है। हो सकता है कि शिवसेना में वही लोग सिर्फ रह जाएं जो केवल उद्धव ठाकरे के वफादार हैं, जैसे संजय राउत जैसे लोग जिनकी राजनीतिक पारी की शुरुआत हुई है उद्धव ठाकरे के कारण, और जो राजनीति में अगर सरवाइव कर पाएंगे तो उसके लिए ठाकरे परिवार के करीबी रहना उनको जरूरत है। तो ऐसी स्थिति में उद्धव ठाकरे अगर कुछ समय के दौरान एक सही फैसला नहीं ले पाते हैं तो या तो शिवसेना दो गुटों में बंट जाएगी, या तो शिवसेना का एक और विभाजन हो जाएगा, या फिर उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देंगे। यह स्थिति पैदा हो गई है महाराष्ट्र में, और अगर ये स्थिति पैदा नहीं होती है तो फिर अगले चुनाव तक शिवसेना की बर्बादी लगभग तय है, क्योंकि शरद पवार जिन पार्टियों के साथ आज तक गए हैं वो धीरे धीरे उसको निगल लेते हैं और उसका अस्तित्व खत्म करने की कोशिश करते हैं। और इस बीच जो उद्धव ठाकरे को समर्थन देकर महाराष्ट्र में सरकार बनाई है, उसमें भी इनकी रणनीति उसी दिशा में चल रही है। और उद्धव ठाकरे सीएम की कुर्सी पर चिपके रहने के लिए शरद पवार की कठपुतली बने हुए हैं। और अगर ये स्थितियां जल्द नहीं बदलती है तो शिवसेना की बर्बादी की ये शुरुआत मानी जाएगी और अगले दो साल के अंदर शिवसेना विस्फोटक स्थिति में आ जाएगी। उसके लिए अपने अस्तित्व को बचाए रखना मुश्किल हो जाएगा। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। हमसे जुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में देते रहें। हमें आपके सुझाव का इंतजार रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।